हलो गाईज तो आज डिस्नी प्लस हॉट स्टार पर मनोज बाचपे स्टारर गुलमोहर फिल्म रिलीज हो चुकी है और इसे देखने के बाद मुझे परसनली लगा कि अरे कुछ मुमेंट्स तो मेरी ही लाइफ के उठाकर इस फिल्म में डाल दिये गए हैं काफी जादा कनेक करेगी आपको खुद से ये फिल्म अब स्टोरी के बात करने से पहले आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और वीडियो को तो लाइक जरूर कर लिए कहानी है एक गोद लिये हुए बेटे अरुन यानि मनोज बाचपे और उनके फैमली मेंबर्स की कि किस तरह से एज और टाइम के साथ फैमली में प्रॉब्लम्स और दूरियां तो बढ़ती हैं लेकिन फिर भी उन्हें कोई अलग नहीं कर सकता और ये केस तो हम सब की लाइ स्क्रीन पर नज़र आएंगी और अपने मीनिंगफुल डायलॉक से इस फिल्म में हमें बाधे जरूर रखेंगी आमोल पालेकर फरजी वेब सीरीज के बाद एक और एहम रोल दिखाते वे नज़र आएंगे इस फिल्म में तो कास्ट और ट्रू तो बढ़िया है अब इन बड़े स्टार्स का नाम सुनकर आपको ऐसा जरूर लग रहा होगा कि फिल्म की कहानी इनहीं के आसपास घूमेगी लेकिन ट्रस्ट मी गुल्मोहर फिल्म की सबसे अच्छी बात यही है कि इस फिल्म में सारे अधर कैरेक्टर्स की लाइफ को उतना ही पास से ऑबजर परक भी लोग हमसे जुरे हैं कहीं न कहीं इनका हमारी लाइफ में बहुत ही इंपोर्टेंट रोल है और उन्हें हमें किसी वी तरह से इग्नोर नहीं करना चाहिए अब आजकर trending content especially OTTs में हमें crime, thriller और larger than light type का ही देखने को मिल रहा है लेकिन गुलमोहर इन सब से हट कर pure content, story और acting पर focus करती है जो कि खुद में ही एक काफी bold move है वाया director of this film फिल्म के शुरुआत थोड़ी धीमी है थोड़ा messy भी आपको लग सकती है लेकिन जो शुरू के आदे घंटे इस फिल्म को देखेगा I'm sure वो पूरी फिल्म देख कर जाएगा और इन सभी key points को धिहान में रखते हुए हम फिल्म को देंगे 3 out of 5 hearts तब तक आप में बताईए कि क्या गुल्मोहत देखने का कोई भी plan आपका बन रहा है फिल्म अच्छी है फैमली के साथ आप देख सकते हैं वीडियो के बारे में बताओ तब तक हम आपसे मिलेगे next वीडियो में Till then be safe, take care, love you all